वैसे तो चने की सब्ज़ी आप सभी अपने घर में बनाते हैं, लेकिन आज बन रही है बहुत ही ख़ास तरीके से बहुत ही टेस्टी मज़ेदार सी चने की स्पेशल सब्ज़ी। तो इसके लिए ना मैंने यहाँ पर 300 ग्राम हरे वाले चने लिए थे। जिस तरह मार्केट में काले चने मिलते हैं ना, वैसे ही हरे चने भी मिलते हैं। इन्हें मैंने रात भर के लिए पानी में भिगो दिया था और देखिए ये अच्छे से अब फूल गए हैं। तो यहाँ पर आपको ये जो चने हैं इन्हें दो तीन बार और अच्छे से धो लेना है और उसके बाद एक कुकर लेना है। कुकर में ये हरे चने आपको डाल देने हैं। मैं यहाँ ये सब्ज़ी हरे चने से बना रही हूँ, आप चाहें तो काले चने से भी इसे बना सकते हैं। इसमें एक चम्मच नमक डालें और इसे अच्छे से मिक्स कर दें। अब इसमें पानी डाला है तो जितने चने हैं ना उससे आधा एक इंच ऊपर पानी रखना है। कुकर का ढक्कन बंद करके मीडियम फ्लेम पर पाँच से छः सीटी इसमें लगा लें। अब यहाँ पर जब तक चने उबल रहे हैं ना, तब तक मैंने यहाँ तीन मीडियम साइज़ के प्याज को रफली कट करके लिया है। इसमें दो इंच अदरक हम लेंगे, साथ में सात आठ लहसुन की कलियाँ ले लें। और अब यहाँ पर मैंने लिया है वन टेबल स्पून अनारदाना। अनारदाना डालने से चनों में बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। आपको प्याज, अदरक, लहसुन और अनारदाना को साथ में मिक्सी के जार में डालकर अच्छे से पीस लेना है। अब यहाँ मैंने चार मीडियम साइज़ के टमाटर को रफली कट करके लिया है और इसमें हम डाल देंगे एक हरी मिर्च और इन्हें भी पीस लेंगे। तो ये हमारा प्याज वाला पेस्ट तैयार हो गया और ये टमाटर वाला। अब चलते हैं अगले प्रोसेस पर। तो यहाँ पर चने भी उबल चुके हैं, कुकर से प्रेशर भी ख़त्म हो गया है, तो हम लिड ओपन करेंगे और ये देखिए हमारे जो हरे चने थे अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। ये हरे चने की सब्ज़ी बहुत ही स्वादिष्ट बनती है, तो एक बार तो इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अब आपको थोड़े से हरे चने जो है ना, इन्हें इस तरीके से लैडल से मैश करना है। उबले हुए हैं तो इजीली मैश हो जाएंगे, बहुत ज़्यादा मैश ना करें, थोड़े से चनों को ऐसे मैश करना है। अब चनों के लिए मसाला तैयार कर रहे हैं तो एक बाउल में आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच काली मिर्च का पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, इसमें डालेंगे एक चौथाई चम्मच गरम मसाला और डेढ़ चम्मच भर के इसमें डाल देंगे हम चना मसाला। एक चौथाई चम्मच डाल देंगे काला नमक और इसमें डालेंगे आधा चम्मच आमचूर पाउडर। साथ में एक चम्मच कसूरी मेथी डाल दें और इसमें दो से तीन पिंच हींग डाल दें। सभी मसालों को बहुत अच्छे से आपको मिक्स कर देना है। तो अब आपको करना क्या है, ये जो मसाले हैं इनमें थोड़ा सा गर्म पानी डालना है और अच्छी तरह मिक्स कर देना है। थोड़ा गर्म पानी डालने से मसाले अच्छे से फूल जाएंगे। तो यहाँ पर मसाले का पेस्ट है तैयार। अब गैस पर कढ़ाई रखें और इसमें लगभग टू टेबलस्पून सरसों का तेल डालें। यहाँ लिए हैं खड़े मसाले, एक चम्मच साबुत जीरा, एक काली बड़ी इलायची, एक तेज़पत्ता तोड़ के लिया है दो हिस्सों में, चार मैंने यहाँ पर काली मिर्च ली है, दो लौंग और एक इंच दालचीनी। सारे खड़े मसालों को तेल गर्म होने के बाद इसमें डाल देना है। अब आप मीडियम फ्लेम पर खड़े मसालों को अच्छे से भून लें। अब यहाँ पर जो प्याज, अदरक, लहसुन और अनारदाना का पेस्ट तैयार किया था वो मैंने इसके अंदर डाल दिया है। मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए इसे अच्छे से भूनेंगे। ये देखिए मसाले का कलर चेंज हो गया है, ये अच्छी तरह भुन चुका है, इससे ऑयल सेपरेट होने लगा है। तो जो हमने मसाले तैयार करके रखे थे ना पानी डालकर, वो मसाले मैंने इसके अंदर डाल दिए हैं। कटोरी में मसाला चिपका रह गया था तो थोड़ा पानी डालकर वो भी डाल दिया है ताकि इसे मसाला वेस्ट ना हो। अब इसे लगातार चलाते हुए अच्छे से भूनेंगे। जितने अच्छे से मसाला पकेगा ना, चने उतने ही स्वादिष्ट बनेंगे। अब जो हमने टमाटर हरी मिर्च का पेस्ट बनाया था वो हम इसके अंदर डाल देंगे और लगातार चलाते हुए इसे अच्छे से पकाएंगे। यहाँ पर मैंने मसाले को बहुत अच्छे से भून लिया है, इससे ऑयल सेपरेट होने लगा है। अब जो उबले हुए हरे चने हैं वो इसके अंदर डाल देंगे। अच्छी तरह इसे हम मिक्स करेंगे, लगभग दो मिनट के लिए ऐसे ही पकाएंगे और उसके बाद इसमें डालेंगे पानी, क्योंकि चने जो है वो अभी काफ़ी गाढ़े हैं। तो यहाँ पर मैंने गर्म पानी डाला है। अच्छी तरह मिक्स करेंगे और सब्जी को सात आठ मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर कुक करेंगे। अब देखिए थोड़ी देर बाद ही चने की जो सब्जी है इसकी कंसिस्टेंसी एकदम परफेक्ट है। ये थोड़े ठंडे होंगे तो और गाढ़े हो जाएंगे। अब फ्लेम ऑफ कर दें और इसमें एक स्पेशल तड़का लगाएं। तो गैस पर तड़का पैन रखें, इसमें वन टेबल स्पून घी या बटर डालें। ये तड़का घी या बटर में ही बनाना है। इसमें एक हरी मिर्च कट करके डाल दी है, थोड़े से अदरक के लच्छे डाले हैं। इन्हें हम थोड़ा सा भून लेंगे। अब फ्लेम ऑफ कर दें और इसमें डाल दें आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, अच्छे से मिक्स करें। अब ये जो चने की सब्जी है इसमें डालेंगे एक चम्मच भुनी हुई क्रश की हुई कसूरी मेथी और ये तड़का इसके अंदर डाल देंगे और साथ में डाल देंगे हम इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया। अच्छी तरह इसे मिक्स कर देना है। भुनी हुई कसूरी मेथी का टेस्ट इसमें बहुत ही अच्छा आता है, तो आपके पास कसूरी मेथी है तो ज़रूर डालिएगा। सुपर टेस्टी हरे चने की सब्जी है तैयार। इसे आप भी बनाइए और मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको ये कैसी लगी।